हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सभी स्वस्थ और मस्त होंगे। तो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ दोस्तों इंडोर प्लांट की एक वीडियो, जिसमें मैं बताऊँगी कि आप लोग इंडोर अपने प्लांट की केयर कैसे करें और आप अपने इंडोर जो प्लांट है उनको समय समय पर आप इंडोर में किस तरह से आप उसको डेकोरेट करें या रखें अपने रूम में और कौन सी डायरेक्शन में कि उसमें कितनी हमें जो हमारे रूम में ब्राइटनेस होनी चाहिए जिससे कि हमारा जो प्लांट है वो सरवाइव हो सके। तो इसी तरह से तो मेरे रूम में मेरे एंट्रेंस में लगाया हुआ है मैंने। तो जैसे आप देख सकते हैं, मैंने बहुत बार बताया भी है कि यहाँ मेरी जस्ट विंडो है, तो विंडो से मेरे यहाँ ब्राइट लाइट आती है। तो यहाँ टेबल पे मैंने यहाँ पे रख दिया है एग्लोनिमा प्लांट, जो कि काफ़ी अच्छे से सर्वाइव कर रहा है और इसको जो जितनी ब्राइट लाइट चाहिए उतनी बाहर से आती है। तो आप भी अपने इंडोर प्लांट में इस तरह से बाहर से जो ब्राइटनेस आ रही है, अगर आपके बाहर से इस तरह से विंडो नहीं है तो आप क्या करें, अगर आपको लगता है कि आपका जो हॉल है या कुछ इस तरह से है तो आपको क्या करना चाहिए, वहाँ पे आपको मतलब अपने जो रूम की है या हॉल की लाइट को ऑन करके रखना है थोड़े टाइम के लिए, जिससे कि आपके जो प्लांट है उसको मतलब एक बराबर सी रोशनी, एक बराबर सी मतलब मिल जाए उसको। हमारे जो प्लांट होते हैं इनको ब्राइट लाइट बहुत पसंद होती है, जिससे कि ये क्या हो जाते हैं, सर्वाइव होते हैं। और जैसे हम हम खाना खाते हैं उसी तरह इन पेड़ पौधों को भी हवा चाहिए होती है और प्रॉपर मात्रा में इनको अगर आप चाहें तो थोड़ी देर के लिए इनको आप बाहर भी एक घंटे की धूप लगाएँ, ज़्यादा ना लगाएँ, एक घंटे की। इन जैसे ये एग्लोनिमा प्लांट है, इनको एक घंटे की धूप बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, इससे ज़्यादा ना दें आप। अगर आप ज़्यादा धूप दोगे तो आपका जो प्लांट है वो बर्न हो जाएगा, तो आपने इस बात का भी ध्यान रखना है। और आपने अपने प्लांट में पानी भी मतलब मिट्टी को चेक करके देना, ऐसे नहीं देना है। और अपने प्लांट की हो सके तो गुड़ाई करना दोस्तों। इस टाइम पे क्या होता है कि हमारा जो प्लांट है वो बिल्कुल सेट हो जाता है, जो इंडोर प्लांट होता है उसको हवा नहीं जाती है। तो आपने क्या करना है, उसको उसकी गुड़ाई अच्छे से करनी है, जिससे कि क्या होगा आपका प्लांट बहुत अच्छे से चलेगा। तो इस तरह से मेरा जो हॉल है काफ़ी बड़ा है, तो यहाँ पे मेरी बहुत अच्छी ब्राइट लाइट आती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे स्नेक प्लांट लगाया है। स्नेक प्लांट आप लोगों को पता ही है कि वो कितना ही मतलब हमारे जो ऑक्सीजन, हमें ऑक्सीजन प्रोवाइड करता है बहुत अच्छी। तो ये एक इंडोर इंडोर प्लांट है, आप चाहे इसको आउटडोर भी रख सकते हैं, लेकिन मैंने इसको, मैं दोस्तों समय समय पर इसको बाहर भी रखती हूँ और इंडोर भी रखती हूँ, दोनों तरह रखती हूँ। जो इसको पॉट है मैंने इसको कलर किया हुआ है, आप देख सकते हैं ये मिट्टी का बना हुआ है ये, तो आप इसको इंडोर में रख सकते हैं और इसकी भी गुड़ाई करें आप समय समय पर। और उतना ज़्यादा पानी देने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, अगर आप ज़्यादा पानी दोगे तो आपका प्लांट क्या हो जाएगा, गल जाएगा। क्योंकि ये टाइम ऐसा होता है कि जो हमारे पौधे होते हैं बहुत ही सुप्त अवस्था में होते हैं, तो कि वो तो इस तरह से तो मैंने देखो इस तरह से जैसे मेरे एंट्रेंस में सामने मैंने यहाँ पे प्लांट लगा के रखे और यहाँ पे मैंने वाटर में ग्रो करके रखे, आप देख सकते हैं। काफ़ी सारे प्लांट हैं मैंने यहाँ पे वाटर में ग्रो करके रखे, ये मैंने जस्ट अभी किया हुआ है। और इसको तो मुझे लग रहा पता नहीं कितने महीने हो गए मैंने इंडोर रखा हुआ है और इसके कलर से ही आप पहचान चुके होंगे इस प्लांट को कि ये इंडोर ही रखा हुआ है। अगर हम इस प्लांट को बाहर रखेंगे तो इसका कलर इस तरह से होगा। इसको मैंने अभी दो तीन दिन पहले ही इसकी कटिंग को इसके अंदर लगाया है, पानी के अंदर लगाया है, अभी इसमें रूट्स भी नहीं आई है, लेकिन इसको लगाया बहुत टाइम हुआ है। क्योंकि अगर आपको इस तरह से पर्पल चाहिए तो आप इसको बाहर रखें, अगर आपको पर्पल नहीं चाहिए, इस तरह से ग्रीन जैसे प्लांट चाहिए जिसे आपको शेड सी मिले तो आप इसको इंडोर रख सकते हैं इस तरह से। तो यहाँ पे भी मैंने ऐसे मैं आपको बताती हूँ, आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे जो मेरा लिपस्टिक एग्लोनिमा है इसकी भी देखो आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से गुड़ाई भी करी है और इसको मैं समय समय पर धूप भी लगाती हूँ और पानी भी देती हूँ। पानी तो आप लोगों को पता ही है कि इसको जो पानी है वो चेक करके देना। दोस्तों जो प्लांट होते हैं हमें मतलब ऑक्सीजन तो देते देते हैं और साथ ही साथ हमारे जो घर है या हॉल है या ऑफिस है या किचन है उसको क्या करने डेकोरेट करने में भी हेल्प हमें मिलती है। तो इस तरह से अगर आप आर्टिफिशियल चीज़ें ना लेके इस तरह से जैसे आप देख सकते हैं अपने रूम में यहाँ से देखोगे तो आपको कितना अच्छा लगेगा इस तरह से ये व्यू, इस तरह से जैसे आपके प्लांट है और देखने में बहुत अच्छे लगते हैं। अगर आप इस तरह से आर्टिफिशियल रखते तो आपके प्लांट कुछ टाइम के बाद ऐसे डस्ट वगैरह मतलब हो जाते हैं। तो यहाँ पे भी मैंने एक छोटा सा लिपस्टिक एग्लोनिमा रखा हुआ है, लिपस्टिक नहीं सॉरी पिंक कलर का जो एग्लोनिमा है ऐसे करके और भी मैंने रखे हुए हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मेरा जो यहाँ पे टीवी वाला जो पैनल है, यहाँ पे मैंने जो ये बॉटल है इस बॉटल को मैंने पेंट करा है, आप देख सकते हैं। और जो इसकी रूट्स कहते हैं कि मनी प्लांट की जो रूट्स होती है उसको हमें दिखाना नहीं चाहिए होता है, उसको अगर आप जितना आप इस तरह से छुपा के रखोगे, वाटर में ग्रो किया है मैंने, आप देख सकते हैं इसकी रूट्स ऊपर तक है दोस्तों, यहाँ तक ऊपर तक आ गई हुई है। तो मैंने इसको इसके अंदर लगाया हुआ है और इसको देखने में भी ये कितना अच्छा लग रहा है इस तरह से आप देख सकते हैं। और इसकी ग्रोथ भी देख सकते हो कि इसकी ग्रोथ कैसी चली हुई है। और यहाँ पे मेरा जो प्यारा सा स्नेक प्लांट है, बेबी स्नेक प्लांट है, छोटा सा, मतलब इसकी जो लॉन्ग वाला नहीं है ये, स्मॉल वाला ही है ये, ये ज़्यादा बड़ा नहीं होता है, इतना ही रहता है, लेकिन इसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी होती है। ये मैं जब लेके आई थी बहुत छोटू सा था, नर्सरी वालों से लिया था मैंने, इसके मैंने कोई पैसे नहीं दिए थे उनको, उन्होंने मुझे ऐसे दिया था। सिर्फ इसमें एक दो लीव्स थी जब ये लिया था, लेकिन वो लीव्स तो ख़त्म हो गई, सिर्फ एक डंडी से ही ये ग्रो हुआ है दोस्तों, आप देख सकते हैं। मुझे लग रहा है इसको शायद वन ईयर हुआ गया, वन ईयर में सिर्फ मुझे इतनी सी ही ग्रोथ मिली है, इसकी से ज़्यादा नहीं मिली है। मुझे नहीं पता कि इसकी ग्रोथ क्यों नहीं हो रही है। इस तरह से दोस्तों मुझे बस यही दिखाना था आप लोगों को कि आप इस तरह से, और मैं आप ये दोस्तों मैंने यहाँ ऊपर आपको दिख रहा होगा, मैंने यहाँ पे भी ये मैंने बाहर मेन एंट्रेंस पे रखा हुआ था, लेकिन मैंने अब इसको ऊपर रख दिया। तो ये इसको आप पंद्रह दिन में इसका पानी चेंज करेंगे तो ये पानी में बहुत इजीली ग्रो हो जाता है दोस्तों। ये वाले प्लांट होते हैं सॉन्ग ऑफ इंडिया। बहुत से प्लांट ऐसे हैं जो पानी में ग्रो कर सकते हैं। मेरे घर में आपको बहुत से ऐसे प्लांट मिलेंगे जिनको आप पानी में ग्रो कर सकते हैं। बस मुझे यही दिखाना था आप लोगों को कि आप लोग भी अपने घर को डेकोरेट कर सकते हैं इस तरह से, और देखने में भी बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। और इतने छोटे-छोटे से जैसे ये वाले प्लांट होते हैं, इनको समय-समय पर आप धूप लगा लें और शावर करें, जिससे कि आपका जो प्लांट है बहुत ही अच्छा लगे इस तरह से। तो मैं वैसे ही आप लोगों को अपने हॉल का टूर करवाती रहती हूँ और जो अपने इंडोर प्लांट है उनको दिखाती रहती हूँ इस तरह से कि आप, आप मतलब मुझे अच्छा लगता है अपने इंडोर में इस तरह से प्लांट लगाना। और अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी यूज़फुल लगी हो तो आप भी मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और आपको मेरी वीडियो कैसी लगी है तो कमेंट करके ज़रूर बताएँ मुझे। तो मिलते हैं किसी और प्यारी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching, take care friends, have a nice day, happy gardening.